फ्रेंड्स अगर आपको हमेशा पेड़ दर्द देती है और आप बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते होंगे क्योंकि पेड़ दर्द देने से लोगों को ऐसा लगता है कि बेड़ पर ही परे रहे कुछ काम करने का भी मन नहीं करता है, कुछ खाने का भी मन नहीं करता है और वो बहुत ही अपने आपको कमजोर महसूस कर पाते है उन्हें ऐसा लगता है कि क्या हो गया है, कैसे ठीक करें अगर आप पेट दर्द से बहुत ही ज़्यादा परेसान रहते हैं आप हमारी इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहे हैं हलो फ्रेंड्स मैं हूँ रानी और आप देख रहे हैं रानी स्टीप्स और ट्रिक्स फ्रेंड्स पेट दर्द से राहत पाने के लिए आज मैं आपको कुछ टिप्स बता रही हूँ इसी तरह के इंट्रेस्टिंग व आने के लिए आप हमारे बताएगे टिप्स को जरूर फॉलो करें आपको बहुत ही जल्द आराम मिलेगी फ्रेंड्स फर्स्ट टिप्स है आपको जब भी पेट दर्द देता है तो आप कोकोनेट वाटर पिए क्योंकि वो ठंडा होता है अगर आपको पेट में गर्मी होने के कारण पेट दर्द दे रही होती है तो नारियल पानी पीने से पेट को ठंडक मिलती है और पेट दर्द हो कम हो जाता है इसलिए जब भी आपको पेट दर्द देता है तो आप जरूर एक नारियल पानी को पीए सेकेंड टीप है आप चूर्न खाए चूर्न आप घर में भी उसे बना सकते हैं। आप एक以上जवाईन ले ले और अधि हमाच मिर्च नी ब्लाक पडels Karla fiber गर्म कर ले में। गर्म कर लें। गर्म करने के बाद आप उसे ग्राइंड करने यहांनी पीष लें। priests के बाद आप उसमें ब्लाक सॉल्ट यहांनी काला नमक आप आधी चमच काला नमक मिला ले या स्वादानुचार मिला ले और उसे आप दीन में तीन बार खाए जब भी आप खाना खाते हैं खाना खाने के बाद आप उसे खा ले इससे भी आपको पेट दर्द से बहुत ही रहत मिलेगी अब आते हैं ठर्टीप पर आप पेट बिल्कुल ना खाए क्योंकि तेल मासाला के करन भी गैस बनाता है पेट में इसलिए आप बिल्कुल ही स्पाइसी फूड ना खाए और आप जंक फोड या स्टीट फूड बिल्कुल ही ना खाए आप प्लेन फूड खाए जैसे राइस पलसेज अगर आप ऐसा करते हैं तो पाए करनेसे भी आपको पेट दर्द से रहत मिलेगी फूर्थ टिफ है आप एक बॉल में या किसी भी बर्तन में पानी को गर्म कर ले और गर्म करने के बाद आप एक कांज का बोळतलों ले और उस बड़े पानी को रख और आप अपने पेट पर उस बौर्टल को रोल करे आप ऐसा दस से पंदरा मिनट तक के लिए करें ऐसा करने से आपको बहुत ही ज्यादा रिलाक्स मिलेगा ऐसा आप दिन में दो बार कर सकते हैं अब आते हैं फिर्थ टीप पर आप जिंजर टीप पिए या अगर आप पानी पी रहे हैं तो आप बॉयल वाटर ही पिए बॉयल किया हुआ पानी को ही पिए क्योंकि कच्चा पानी पीने से उसमें जम्स रहता है इस वज़ा से भी आपको पेड़द हो सकता है इसलिए आप पानी पी रहे हैं तो बॉल वाटर ही पीए शिक्स्थ और लास्ट टिप है आप लेमन जूस को बेकिंग सोडा के साथ पी सकते हैं अगर आपको गैस के करण पेट दर्द देती है तो आप लेमन जूस को बेकिंग सोडा के साथ अगर पियेंगे तो आपको पेट दर्द से राहत मिलेगी अगर आप इन सब टिप्स को अपनाते हैं, फिर भी आपको पेड़ दर से रहात नहीं मिल रही है, तो आप अपने डॉक्टर से जरूर मिलें, क्योंकि ए आपकी सेहत की बात है, इसमें कोई देरी करने की बात नहीं है, और आप इसे अंदेखी ना करें, और अपनी सेहत पर ध्यान दे, तो फ्रेंड्स अगर आपको ए वीडियो पसंद आया, तो आप इसे लाइक और सेयर जरूर करें, अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेट कोई भी डाउट है, तो आप मुझे कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर करें, तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए, बाब बाई